सुरंग में फसे मजदूरों को निकालने के लिए बचाव अभ्यान का आज पांचवा दिन रविवार से फसे हैं 40 मजदूर सुरंग में फसे 40 मजदूरों को निकालने के लिए अभ्यान की समीक्षा उत्रखन के मुख्य मंत्री पुषकर सिंग्धामी ने राज्य सचिवाले के वरिष्ट अधिकारियों के साथ समीक्षा की उत्रकाशी सुरंग दुरघटना स्तल पर शल रहे वचाव अभ्यान पर सियमधामी ने कहा मशीन इंस्टॉल हो गई है और काम शुरू हो गया है सियमधामी का बयान कहा सभी लोग एक दूसरे के समनवय के साथ कर रहे हैं काम स्थिती थोड़ी कठिन है लेकिन सभी लोग सुरक्षत हैं सुरंग दुरघटना स्तल का जायजा लेने के लिए पहुंचे केंद्रिय मंत्री वीके सिंग कहा चीज़ें भेज दी गई हैं हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं टनल में फसे मज़़ूरों को लेकर NHIDCL के पियारो गिर्धारी लाल का दावा 99.99 फीसद मशीने इंस्टॉल लोग गुम रहा ना हो सुरंग में फिर मलबा गिरने से रेस्क्यू आपरेशन में आई दिकत दिली से ले जाई गई हैवी ड्रिलिंग मशीन अंदर फसे मज़़ूरों में से एक विज़े से उसके पिताने की बाद आद शाम तक सभी मज़़ूरों को निकाल लेने की जताई उमीद कहा सुरंग में भोजन पानी दिया जा रहा है इंडिया टीवी के चनाफ मंच पर गजेंदर सिंग शेखावत का बयान कहा लाल डायरी में गहलोत के भ्रष्टाचार के सबूत शेखावत बोले अभी सिर्फ एक डायरी काई सबूत बाकी सरकार बनेगी तो सभी आरोपों की होगी जाँच गजेंदर सिंग शेखावत ने गहलोत पर आरोप लगाते हुए कहा गहलोत ने राजिस्थान की शान पर कालिख पोती भ्रष्टाचारी को सजा मिलेगी जैपूर में जेपी नड़ा ने जारी किया संकल्प पत्र राजिस्थान के लिए बीजेपी ने खोली वादों की चड़ी जेपी नडडा ने गहलोद के कारेकाल में पेपर लीग के कारेकार्ड तोड़ने का आरोप लगाया का सरकार बनने पर पेपर लीग कांड की होगी SIT जांच जैपी नड़ा ने गहलोद सरकार पर आरोप लगाते हुए केंद्र की योजनाओं में अडंगार डालने की बात कही कहा केंद्र की तरफ से राजिस्थान में 23 नए मेडिकल कॉलेज जैपुर पहुचे राहूल गांधी का सीएम गहलोद और सचिन पाइलेट ने स्वागत किया बोले राहूल हमें एक साथ हैं और एक साथ रहेंगे कॉंग्रिस जीते की चुनाव पीजेपी की परिवारवाद के आरोप पर राजिस्थान के सीएम अश्योग गहलोद ने कहा तीस साल से गांधी परिवार से ना कोई प्रधान मंत्री है और ना ही किसी पद पर है सीएम गहलोद बोले हमें स्थानिय मुद्दों और विकास पर चिनाव लड़ना है जनता सरकार को रिपीट करने के मूड में है पोपाल में कल के मतदान की तैयारियां पूरी की गए एवी एम वीवी पैट और अन्य चिनाव समागरी खटा करने में लगे मतदान कर्मी मद्य प्रदेश के पन्ना में उतर प्रदेश के सीम योगी आलितनात की रैली कहा प्रदेश में सिवराजु सिंग चोहान की नेतरतों में हर नागरिक तक पहुंची योजनाई नरेंधरि सिंग तोमर के बेचे के वाइरल वीजियो पर कमलनाथ का बयान कहा अगर वीजियो है तो इस पर सफाई देने से क्या फाइदा कल होने वाले वोटिंग पर कमलनाथ ने कहा मैंने मत दाताओं से अपील कर दी है कि सचाई का साथ देना है पोपाल में मतदान प्रतिशत बढ़ाने में चिनाव आयोग जुटा 400 वर्ग फुट की मतदाता जागरुकता रंगोली बनाई गई फ्री राशन योजना को अगले पांच साल तक जारी रखने के पीम मूदी के अलान पर जैराम रमेश ने उठाय सवाल कहा सरकारी नोटिफिकेशन में किवल 2023 तक की बाद पनीरसेलवम और पलनी सामी का जगड़ा एक बार फिर से सामने आया पनीरसेलवम ने कहा पलनी सामी के साथ दोबारा काम करनी की कोई संभावना नहीं दिली जमीन घुचाले में केजरिवाल सरकार ने CBI को भेजा मैटर मुख्य सचिव पर बेटे को साथे आठ सो करोड का लाब पहुचाने का आरूप करनाचक में कुमारा स्वामी ने CM सिद्धा रमाया के बेटे या तिंद्रा का विडियो जारी किया CM और उनके बेटे पर ट्रांसफर के बदले कैश लेनी के गंभीर आरोप लगाए तेलंगाना के निजामाबाद में BRS के MLC के कविता की गाड़ी की चेकिंग हुई 30 नवंबर को तेलंगाना में है वोटेंग तेलंगाना के सिकंद्राबाद विधांसबाक शेतर में BJP की बाइक राली, BJP अद्धेक्ष और केंद्रिया मंत्री जी किशन ड्रेजी ने बाइक राली का नेतरत्व किया रुधियाना में एंटी ड्रग्स साइकिल राली का आयोजन किया गया मुखे मंत्री बगवन्तमान ने हरी जंडी दिखा के रवाना किया साइकिल राली में शामिल भी हुए श्रिणागर में लाल चौक के घंटा घर में स्थापित पीएम मोधी का कटाउट बना आकर्शन का केंद्र कटाउट के साथ लोग ले रहे हैं सेल्फी प्यूश गोयल ने सान फ्रांसिस्को में माइक्रों टेकनोलजी के सीयो और अध्यक्ष संजे महरोत्रा से मुलाकात की भारत के बढ़ते सीमी कंड़क्टर एको सिस्टम प्रोडक्शन पर भी बात हुई भारत मैनमार सीमा की सीमावर्ती इलाकों में मैनमारी सेना के हवाई हमले मैनमार के नागरिकों ने भाग कर मिजोरम के जोखा वथर छेत्र में क्षरन ली न्यूज क्लिक टेरर मामले में एधी का बड़ा एक्शन अमेरिकी करोड़पती नेविल सिंगम को भेजा समन चिनाई के राधा कृष्णन स्ट्रीट में आयकर विभाग की कारवाई करनाटक के कपड़ा वेविसाई के आवास की तलाशी ली गई जमु कश्मीर के पुँच में तीन रगत असकर भाईयों के घर की कुर्की गाड़ियों को भी पुलस ने जब्त किया इटावा में 12 घंटे में ही एक और ट्रेन में आग लगी दर्भंगा एक्सप्रेस के बाद वैशाली एक्सप्रेस ट्रेन के S6 कोच में आग लगी पैंट्री करमचारियों और गाड़ ने आग पर कापुपाया रात में आग लगने के वक्सोय थे बोगी के यात्री आग लगने से घायल 11 यात्रियों को सैफ़ई मेडिकल कॉलेज में रेफ़क किया गया नई दिली दरभंगा सुपफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन की बोगिया जली उनको हटाया गया कल इटावा के पास ट्रेन में लगी थी आग अंबाला में हर्याना रोडवेज के एक ड्राइवर की हत्या हत्या की विरोध में बस हर्ताल से यात्री पर हिशान उतर प्रदेश की बिजणौर में नगीना में घर में घुसकर महीला से गैंग रेप आरोपियों की तलाश में पुलिस ने दो टीमों को लगाया दिली की मंत्री आतिशी ने दिली में छट के लिए घाटों का जायजा लिया कहा दिली की एक हजार घाटों पर दिली सरकार ने की विवस्था आतिशी ने बीजेपी और कॉंग्रिस की ततकालीन सरकारों पर आरोप लगाते हुए कहा तब दिली में केवल 100 घाट बनाये जाते थे केजरिवाल सरकार बनाती है 1000 घाट चटपरव पर बिहार जाने के लिए आज भी मुंबई स्टेशन पर भारी भीड लोकमाने तिलक टर्मिनस पर आज की ट्रें के लिए राद से ही लाइन में लगे यात्री बीड कंट्रोल करने के लिए स्टेशन पर जी आरपी आरपी एफ के जवान तैनाथ यात्रियों का रेलवे पर आरोप स्पेशल ट्रेन में नहीं मिल रहा टिकेट कई ट्रेनों से दिली की हवा कई दिनों से दिली की हवा हुई बेहद खराब सुभा नहरू पार की लाके में जबरदस्त धुन्द नजर आई अमित मालविय ने पंजाब में जल रही पराली को दिली में प्रदूशन के लिए जिम्मेदार बताया कहा पंजाब में हर दिन धाई हजार से अधिक पराली जलाने की घटनाएं सामने आ रही है मुंबई में भी सुभा हवा में छाई रही धुन्द की परत मरीन ड्राइव के आसपास जबरदस्त धुन्द इस्राइली डिफेंस फोर्स के लड़ाको विमानों ने इसमाईल हानिया के आवास पर हमला बोला हमास का राजनेतिक ब्यूरो का प्रमुक है इसमाईल हानिया चीन के उत्तरी शंक्सी प्रांत में एक कोईला कंपनी के आफस में आग लगी आग लगने से 25 लोगों की मौत हुई